Hello friends, welcome back to my channel Lata's garden and vlog. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप इन हैंगिंग पार्ट को देखिए, बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत प्लांट लगे हैं और बहुत ही अच्छा लग रहा है। देख सकते हैं टर्टल वाइन की बेल है, पोर्चुलाका है और वांडरिंग जो है, ये देखिए बहुत ही अच्छे से सजाया गया है, काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं बीज से कमल के पौधे को कैसे उगाते हैं वही मैं आज बताने जा रही हूँ और कैसे उगाते हैं वो भी मैं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। तो वीडियो के लास्ट तक आप लोग बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है कमल के पौधे जो बीज से ग्रो किया गया है। घर में आसानी से टब में हम इसको उगा सकते हैं फ्रेंड्स, जो काफ़ी सुंदर लगता है और हम इसे रोज़ देख सकते हैं अपने घर में उगाकर। देखिए, और कमल का फूल तो बहुत ही खूबसूरत लगता है फ्रेंड्स, किसे नहीं पसंद कमल का फूल, बहुत ही खूबसूरत लगता है फ्रेंड्स। और ये देखिए इसमें उगाया गया है टब में। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप कमल के पौधे को घर में उगाकर अपने गार्डन की शोभा बढ़ा सकते हैं, अपने घर आंगन की शोभा बढ़ा सकते हैं। और इसका फूल तो बहुत ही खूबसूरत लगता है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर है, ये देखिए कमल के बीज, इसे कमल गट्टा के नाम से भी जाना जाता है। तो इसे कैसे उगाते हैं चलिए फ्रेंड्स मैं बताती हूँ। तो देखिए सबसे पहले बीज लेकर उसके नुकीले वाले भाग को इस तरीके से इसको खुरदुरे पेपर में घिस लिया जाता है फ्रेंड्स। या तो आप पत्थर से घिस सकते हैं या फिर खुरदुरे पेपर से आप घिस लेंगे। ये देखिए, ताकि हम पानी में डुबाएंगे तो वहीं पर से अंकुरित होकर निकलेगा फ्रेंड्स। ये देखिए ये टब लिया गया है यहाँ पर और टब के नीचे मिट्टी डाले हैं, ये देखिए, और टब को पूरा पानी से भर दिया गया है। तो यहाँ पर बीज को हम इस तरीके से बोएंगे फ्रेंड्स, जो घिसा वाला भाग है उसको ऊपर रखेंगे फ्रेंड्स और इस तरीके से इसको मिट्टी में लगा देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अंकुरित होने में इसे एक हफ्ता लगा और इसके पत्ते निकलने में पंद्रह दिन का टाइम लगा है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से देखिए हम घर में भी कमल के कमल के फूल के बीज को घर में आसानी से उगा सकते हैं और अपने आंगन में भी हम कमल खिला सकते हैं फ्रेंड्स, अपने घर आंगन की और गार्डन की शोभा बढ़ा सकते हैं फ्रेंड्स। तो आप भी अगर चाहें तो इस तरीके से बड़ा सा टब लेकर उसमें मिट्टी भरकर और पानी भरकर ये बीज से आप तैयार कर सकते हैं। इस तरीके से बीज से आप कमल के पौधे तैयार कर सकते हैं। जैसा कि तालाबों में दिखता है, काफ़ी खूबसूरत दिखता है फ्रेंड्स, इसे तालाब में ही देखा गया है। लेकिन अब क्या है, घर में इसको सजावटी के तौर पे और रेस्टोरेंट में कई जगह इसे सजावटी के तौर पे घर में भी लगाया जाता है, होटलों में लगाया जाता है, जो काफ़ी खूबसूरत लगता है फ्रेंड्स। तो आप भी इस प्रकार से कमल के पौधे को घर में उगा सकते हैं, वो भी बीज से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इधर और देखिए, बहुत ही खूबसूरत ये गार्डन है फ्रेंड्स और अच्छे से सजाई है। और ये गार्डन मेरी छोटी सिस्टर का है फ्रेंड्स, जो बहुत मेहनत कर रही है अभी अपने गार्डन को डेकोरेट करने में। आगे मैं आप लोग को और दिखाती हूँ कहाँ कहाँ पर किस तरीके से कॉर्नर को डेकोरेट की है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये आप तो यहाँ पर देख चुके हैं, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और इस तरीके से इस कॉर्नर को देखिए फ्रेंड्स, ये गार्डन का मतलब सामने वाला भाग है। और यहाँ पर देखिए डीआईवाई किया हुआ प्लांटर है फ्रेंड्स, ये देखिए। और बॉटल का उपयोग किया गया है और दो गमलों को इस तरीके से बनाया गया है, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। वाह, वेरी beautiful garden देख सकते हैं दोनों साइड इस तरीके से रख के इसमें स्नेक प्लांट और पीछे ये देखिए ये है एग्लोनिमा का प्लांट रखा है, इसमें भी काफ़ी खूबसूरत डॉल रखा गया है फ्रेंड्स, ये देखिए। तो बहुत ही अच्छा लग रहा है देखिए इसका गार्डन घूम। आप लोग को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये है जेड प्लांट और जेड प्लांट का भी टोपियारी बनाया गया है, देख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पे है चाइना पाम ट्री और देखिए पूरा इस लाइन में सभी गमलों को सजाया गया है, देख सकते हैं कुछ ना कुछ इसमें ये देखिए किया गया है। देख यहाँ पर है देखिए शिवलिंग और नंदी बाबा है यहाँ पर, इसमें भी वाइट पत्थरों से यहाँ पर इसको सजाया गया है, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। देख सकते हैं कि यहाँ पर टोपियारी भी बनाया गया है, ये देखिए जेड प्लांट है अगल बगल में। ओम नमः शिवाय। तो फ्रेंड्स यहाँ पर छोटे छोटे स्नेक प्लांट के भी पॉट रखे हुए हैं, ये देखिए जो यहाँ पर इसकी खूबसूरती बढ़ाए हुए हैं, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स इसका गार्डन। और इधर देखिए ये है कोलियस का प्लांट और यहाँ पर है ये देखिए स्वीट पोटैटो वाइन और डेविल का प्लांट है, यहाँ रबड़ प्लांट है, ये देखिए। और सभी प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छे से हो रही है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत कर रही है। और यहाँ पर देख सकते हैं छोटे छोटे पेंट के डिब्बे में भी बेल वाले पौधे लगाए गए हैं फ्रेंड्स, ये देखिए। और ऊपर रेलिंग में भी बहुत बड़े बड़े गमले रखे हुए हैं। और इस साइड दिखाती हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए ये टर्टल वाइन की बेल है, इसको भी बहुत अच्छे से सजाई गई है। और जो बच्चे के टॉयस हैं इसको भी गार्डन में डेकोरेशन के तौर पे उपयोग किया गया है फ्रेंड्स, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये देखिए। तो यहाँ पर ये अपने गार्डन को हर एक कोना को सजाई है, हर एक कॉर्नर को सजाई है। और और भी है फ्रेंड्स, तो मैं बाकी का अगले वीडियो में दिखाऊंगी, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है फ्रेंड्स, और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।